नमस्कार दोस्तों, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने डिक्लेयर कर दिया है कि अगले साल मार्च से पहले Air India और Bharat Petroleum को बेचा जाएगा। इनफैक्ट सरकार की तरफ से एक जबरदस्त पुश दिखाई पड़ा है सारी public sector companies को प्राइवेटाइज करने का। तो क्या ये Privatization एक अच्छी चीज है? आइए करते हैं इस वीडियो में एनालिसिस, दोनों फायदे और नुकसान देखकर, और जानते हैं कि कब Privatization करना सही हो सकता है और कब Privatization करना गलत हो सकता है। इस वीडियो को एंड तक देखना दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो के एंड में आपके लिए एक स्पेशल कॉन्टेस्ट है जिसमें एक लाख रुपए तक का ग्रैंड प्राइज है। आइए देखते हैं। Privatization करना या ना करना दोस्तों अक्सर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी से रिलेटेड होता है। दुनिया भर के जो राइट विंग इकोनॉमिस्ट हैं वो इन जनरल Privatization को फेवर करते हैं और जो लेफ्ट विंग इकोनॉमिस्ट हैं वो इन जनरल इसके अगेंस्ट होते हैं। अब कोई भी चीज अगर लेफ्ट विंग राइट विंग में इतनी क्लियरली बट जाती है तो आप ये समझ लो इसका कोई सिंपल सा आंसर नहीं होता। दोनों साइड के पास अपने आर्ग्यूमेंट्स है इस चीज को फेवर करने के और इस चीज के अगेंस्ट होने। हम इसे एक न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। आप सोचकर देखें दोस्तों, एक प्राइवेट कंपनी है और एक पब्लिक कंपनी है, दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। प्राइवेट कंपनी का पर्पस होता है प्रॉफिट कमाना। वो प्रॉफिट कहां जाता है? शेयर होल्डर्स के पास उस कंपनी के। वो शेयर होल्डर्स कौन होते हैं? इन जनरल उस कंपनी के मालिक। तो प्राइवेट कंपनी जो प्रॉफिट कमाती है वो प्रॉफिट शेयर होल्डर्स के पास जाता है। पब्लिक कंपनी का जो प्रॉफिट होता है वो कहां जाता है? वो सरकार के पास जाता है। सरकार उसे सिटीजन्स के लिए यूज कर सकती है, देश की जनता के लिए यूज कर सकती है। और जो पब्लिक कंपनी का मेन पर्पस होता है वो प्रॉफिट कमाना नहीं होता, बल्कि पब्लिक के लिए बेनिफिट देना होता है। अब क्योंकि पैसा कमाना एक ज्यादा अच्छा मोटिवेशन है लोगों के लिए काम करने के लिए, इसलिए माना जाता है कि प्राइवेट कंपनीज इन जनरल ज्यादा एफिशिएंट होती हैं, उसके एम्प्लॉय ज्यादा इफेक्टिवली काम करते हैं, मेहनत से काम करते हैं, क्योंकि पैसे का बेनिफिट दिखता है वहां पर। और कंपनी इन जनरल भी प्रॉफिट मेकिंग रहने के लिए बहुत से ऐसे डिसीजंस लेती है जो एक पब्लिक कंपनी नहीं लेगी। और क्योंकि पब्लिक बेनिफिट इतना अच्छा मोटिवेशन नहीं है एम्प्लॉयज के लिए, तो ये माना जाता है पब्लिक कंपनी ज्यादा लेजी रहती है, वहां के एम्प्लॉयज ढंग से काम नहीं करते हैं, उनकी customer service इतनी अच्छी नहीं होती है, स्पेशली इंडिया में। तो जो लोग Privatization के फेवर में होते हैं वो कहते हैं कि एक फ्री मार्केट इकोनॉमी है, यानी कोई भी आ सकता है, अपनी कंपनी बना सकता है और बाकी कंपनी से कॉम्पीट कर सकता है। अगर एक सेक्टर प्राइवेटाइज कर दिया गया है, जैसे एयरलाइंस प्राइवेटाइज कर दी गई हैं, तो कोई भी आके अपनी एयरलाइंस बना सकता है और कंपटीशन बढ़ेगा इससे। और कंपटीशन बढ़ने का मतलब है कि सारी कंपनीज ट्राई करेंगी ज्यादा से ज्यादा अच्छी customer service दी जाए, कम से कम प्राइजेस रखे जाएं कस्टमर्स के लिए, और एट द सेम टाइम अपना प्रॉफिट भी बनाए रखें। तो इससे सबको फायदा हो रहा है। ये बेसिक आर्ग्यूमेंट है Privatization के पीछे कि देखो कस्टमर्स को बेटर सर्विस मिल रही है क्योंकि इतना ज्यादा कंपटीशन है, कंपनी को प्रॉफिट भी मिल रहा है और इकोनॉमी को बेनिफिट भी हो रहा है यहाँ पर। अब जो लोग Privatization के अगेंस्ट होते हैं उनके रीजंस क्या हैं? उनका आर्ग्यूमेंट यह है कि ये पहला तो यह है कि प्रॉफिट जो कमाया जा रहा है ये कुछ लोगों के हाथ में जा रहा है, जनता का बेनिफिट नहीं हो रहा है इससे। दूसरा पॉइंट यह है कि प्रॉफिट कमाना अगर मेन पर्पस रहेगा किसी काम करने के पीछे तो एक पूरी की पूरी इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है अमेरिकन स्कूल सिस्टम। अमेरिका में सारे स्कूल्स को प्राइवेटाइज कर दिया गया है।
इन जनरल अगर हम Privatization वाला लॉजिक लगाते हैं तो सबको बेनिफिट पहुंचना चाहिए था, प्राइजेस कम हो जाने चाहिए थे, सब बच्चों को और अच्छी एजुकेशन मिलनी चाहिए थी। अब हुआ क्या, private स्कूल्स ने एक जबरदस्त तरीके से अपनी कॉस्ट बढ़ा दी, जिससे के लिए गरीब बच्चों के लिए स्कूल में जाना अनअफोर्डेबल बन गया और सारे private स्कूल्स यही करने लगे क्योंकि प्रॉफिट कमाना मेन पर्पस था। और जो अमीर लोग हैं उनको पढ़ने के लिए बहुत से ऑप्शंस मिल गए, लेकिन जो मिडिल क्लास है और जो पुअर क्लास है उनके लिए पढ़ाई अनअफोर्डेबल बन गई। अगर कोई आम आदमी अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में पढ़ना चाहता है तो उनको लाखों करोड़ों रुपए का लोन लेना पड़ता है, जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिल पाती। तो एजुकेशन पूरी इंडस्ट्री डिस्ट्रॉय हो गई एक तरह से। तीसरा रीजन यह है कि अगर फॉरेन कंपनीज को आपके देश के अंदर आकर Privatization करने का मौका मिलेगा तो इसका मतलब है सारा जो प्रॉफिट कमाएगी वो कंपनी, वो देश से बाहर जाएगा प्रॉफिट। चौथा रीजन है कि अक्सर हमसे कहा तो जाता है कि एक फ्री मार्केट में ऐसा कंपटीशन क्रिएट होगा कि कोई भी आकर अपनी कंपनी बना सकता है, लेकिन रियलिटी में होता क्या है, मोनोपोलीज बननी शुरू हो जाती हैं। अगर कोई ऐसी मान लो फॉर एग्जांपल एक टेलीफोन की कंपनी आई नहीं, जिसने रिश्वत खिलाई हमारे पॉलिटिशियंस को, ऐसे लॉज बनाने पर मजबूर किया जिससे बाकी टेलीफोन कंपनीज को बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हो रहा है और सिर्फ एक ही कंपनी प्रॉफिट कमाई जा रही है यहां पर, और धीरे धीरे वो एक कंपनी मोनोपोली बन गई, यानी कोई और कंपटीशन ही नहीं है उसके लिए। और मोनोपोली बनने का मतलब है वो कंपनी जो भी प्राइस सेट करेगी, बेचारे कस्टमर्स मजबूर हो जाएंगे उस कंपनी को पे करने के लिए, क्योंकि कस्टमर्स के पास कोई और ऑप्शन ही नहीं है, और सारा प्रॉफिट वो जो कंपनी कमाएगी उसके गिने चुने लोगों के पास जाएगा। इस रीजन की वजह से बहुत सी डेवलप्ड कंट्रीज में होता क्या है कि सरकार की तरफ से बेटर लॉज बनाए जाते हैं जो कंपटीशन को बढ़ावा दें, मोनोपोली को बनने से रोकें। ये कैसे किया जाता है? आप प्राइस कैप सेट कर सकते हो। अक्सर गवर्नमेंट्स क्या करती हैं कि एक प्राइस की अपर लिमिट सेट कर देंगी मेडिसिन पे मान लो, तो कोई एक private कंपनी भी है तो वो उससे ऊपर प्राइस नहीं कर सकती जिससे कि कंज्यूमर्स को नुकसान हो यहाँ पर। दूसरा, सरकार की तरफ से प्रमोट किया जाएगा कि और कंपनीज आओ यहाँ पर, इस इंडस्ट्री में आओ, ताकि कंपटीशन क्रिएट किया जाए। अब इन सारे फायदे नुकसान को देखकर मैं अपनी तरफ से बताना चाहूंगा कब Privatization करना सही होता है और कब Privatization हमें नहीं करना चाहिए। एक सिंपल सा रूल है, जहां पर भी मोनोपोली बनने के बहुत हाई चांसेस रहते हैं वहां पर हमें Privatization नहीं करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल ONGC ले लो और Bharat Petroleum ले लो। ऑयल, गैस और पेट्रोलियम इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है जहां पर हम लोगों के लिए, आम लोगों के लिए अंदर आना और कंपीट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है कि हम में से कोई एक ऑयल और गैस की कंपनी बनाएगा और ऑयल फील्ड्स को खरीद सकेगा। ये सिर्फ पहले से ही बड़े बिजनेसमैन कर सकते हैं काम। दूसरा, ऑयल, गैस और पेट्रोलियम तो नेचुरल रिसोर्सेज हैं जो देश की प्रॉपर्टी हैं। इन्हें बेचने का मतलब है एक तरह से आप देश के एक हिस्से को बेच रहे हो। यहाँ पर आप औरों को मौका दे रहे हो हमारे देश के रिसोर्सेज से प्रॉफिट कमाने का। ऊपर से Bharat Petroleum तो एक ऐसी कंपनी है जो प्रॉफिट में है, लॉस नहीं कमा रही है, तो इसे बेचने का तुक तो फिर भी नहीं समझ में आता। तो बहुत हाई चांसेस हैं ऐसी public sector companies को बेचने का मतलब है लॉन्ग टर्म में देश को एक लॉस होगा और एक मोनोपोली क्रिएट हो सकती है।
दूसरा है, जिस भी इंडस्ट्री में प्रॉफिट कमाना एक इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय करके रख सकता है, उस इंडस्ट्री में हमें Privatization नहीं करनी चाहिए। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है हेल्थ केयर सिस्टम। अब हेल्थ केयर में अगर Privatization कर दोगे तो वहां पर जो कंपनीज हैं वो मेडिसिन के प्राइजेस बढ़ा देंगी, हॉस्पिटल्स अपने प्राइजेस बढ़ा देंगे, क्योंकि उन्हें तो प्रॉफिट कमाना है, प्रॉफिट उनका मेन मोटिव है। इससे जो गरीब लोग हैं उनको हेल्प नहीं मिल पाएगी, गरीब लोगों के पास पैसे नहीं है हॉस्पिटल को पे करने के लिए। एक और इसका अच्छा एग्जाम्पल है डिफेंस सेक्टर। अगर कोई वेपन्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो हथियार बनाती है कंपनी और उसे प्रॉफिट कमाना है, तो वो तो हमेशा चाहेगी कि दुनिया भर में कहीं ना कहीं लड़ाई चलती रहे, जंग चलती रहे, वायलेंस होता रहे, ताकि मेरे हथियार खरीदने वाला कोई हो। तो ये एक बहुत ही खतरनाक तरीका है अगर डिफेंस सेक्टर को प्राइवेटाइज कर दोगे तो। तीसरा पॉइंट है मेरा, जहां पर भी रूल्स बनाने, रेगुलेशंस बनानी मुश्किल है, वहां पर Privatization हमें अवॉइड करनी चाहिए। इसके लिए एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है मेरे पास Railways का सेक्टर। Railways में दोस्तों दुनिया भर में ऐसे एग्जाम्पल्स मौजूद हैं जहां पर Railways सक्सेसफुल रही है, Privatization Railways में सक्सेसफुल रही है, और जहां पर Privatization इन Railways एक बहुत बड़ा फेलियर रहा है। यूनाइटेड किंगडम में जब Railways की Privatization करी तो वहां पे रेलवे ट्रैक्स को अलग कंपनियों को बेचा, ट्रेन्स को अलग कंपनियों को बेचा, रेलवे ट्रैक्स की मेंटेनेंस के लिए अलग कंपनीज को लगाया गया। तो सारे में अलग अलग कंपनीज थी, जिससे कि एक बहुत बड़ा ब्लंडर क्रिएट हो गया। अगर Railways में हमें और नए ट्रैक्स बिछाने थे तो हर कंपनी की यहाँ पे अप्रूवल की जरूरत होती थी और अप्रूवल मिल ही नहीं पाता किसी भी सेंस में। कॉस्ट्स बढ़ती चली गई, टिकट के प्राइसेस बढ़ते चले गए, लेकिन ये private companies लॉस में थी। तो एंड में फाइनली इन यूके के टैक्स पेयर्स को इन private companies को सब्सिडाइज करना पड़ा, जिससे कि रेलवे सिस्टम चलता रहे। और आज भी एक बहुत बड़ा ब्लंडर है यूके में। दूसरी तरफ Railways की Privatization एक सक्सेसफुल एग्जाम्पल निकली जापान में। जापान ने क्या किया, अपने रेलवे सिस्टम को छह अलग अलग रीजन्स में डिवाइड कर दिया और फिर अलग अलग private companies को बेच दिया। अब क्योंकि एक बड़ा सा रीजन था उनके पास मैनेज करने के लिए, तो ज्यादा एफिशिएंट तरीके से मैनेज कर पा रही थी। और जापानीज गवर्नमेंट ने अच्छे से स्ट्रॉन्ग रेगुलेशंस रखे ताकि टिकट के प्राइसेस कम रहें, एंड टू एंड कंज्यूमर तक को बेनिफिट पहुंचे यहां पर, और ये एक सक्सेसफुल एग्जाम्पल बना। तो अगला पॉइंट मेरा यही है, अगर Privatization करनी है किसी सेक्टर में तो हमेशा यह ध्यान रखना कि वहां पर स्ट्रॉन्ग रेगुलेशंस बनाए जा सके। इसका एक और एग्जाम्पल दिल्ली में मौजूद है, जहां पे इलेक्ट्रिसिटी के बिल्स काफी कम आते हैं लोगों के, क्योंकि सरकार ने प्रेशर बनाया रखा है इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज में कि वो एक लिमिट से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी के प्राइसेस नहीं बढ़ा सकते। और आखिरी पॉइंट मेरा यहां पर यह है दोस्तों कि अगर करप्शन हो रहा है कहीं पर तो वहां पर Privatization करना या ना करना कोई सोल्यूशन नहीं है, फिर फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर करप्शन किया जा रहा है यहां पर तो वो प्राइवेटाइज्ड कंपनी के साथ भी किया जा सकता है और पब्लिक सेक्टर कंपनी के साथ भी किया जा सकता है। public sector companies के एम्प्लॉयज को अक्यूज किया जाता है कि वहां के जो एम्प्लॉयज होते हैं वो ढंग से काम नहीं करते हैं, ग्रांटेड लेके चलते हैं कि उनको सैलरी तो आनी आनी है, वो तो ढंग से काम नहीं करेंगे। करप्शन, रिश्वत लेते हैं वो काम करते वक्त, customer service के टाइम भी रिश्वत लेते हैं या बहुत डिलेड होती है। और यही चीज private companies में भी है दोस्तों। private companies में एक आम एम्प्लॉय करप्ट नहीं होता, लेकिन वहां के जो टॉप बॉसेज होते हैं वो भी करप्ट हो सकते हैं, पॉलिटिशियंस को रिश्वत खिला के अपने लिए एक मोनोपोली बना सकते हैं। तो करप्शन दोनों तरफ चल सकती है।
करप्शन को कभी ये मत सोचकर चलना कि हम Privatization के पीछे रीजन है या नहीं है इसके पीछे रीजन। आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आप मेरे काम को सपोर्ट करना चाहते हैं आप Patreon dot com slash Dhruv Rathee पर कर सकते हैं, ताकि ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए फ्यूचर में बनाते रहूं। चलिए मिलेंगे हम अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।